नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी स्वस्थ होंगे, ठीक होंगे, आपकी पढ़ाई भी सुचारू रूप से चल रही है होगी। प्यारे बच्चों, यदि सुचारू रूप से नहीं चल रही है तो पढ़ाई स्टार्ट कर दो। बहुत अच्छा सुनहरा मौका है आपके पास। आप स्कूल जाओ या नहीं जाओ कोई बात नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, बस आप हमारे साथ ADDA247 का जुड़े रहिए। आपके आपके प्रत्येक सब्जेक्ट में हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स दिलाने की हम लोग कोशिश करेंगे। पिछले बार भी 2022 में भी हम लोगों ने बहुत सारे बच्चों को 95% से अधिक अंक दिलाए हैं। अब की बार भी हम कोशिश करेंगे कि प्रत्येक बच्चे के अगर 98, 99, 98 में से 100 नंबर भी आए। तो शुरुआत कर दीजिए। तो प्यारे बच्चों, आज हम तीन कविताएं हैं, पतंग, छोटा मेरा खेत और कविता के बहाने। इन तीनों कविता संबंधित प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, वो भी सब्जेक्टिव। एमसीक्यू की चर्चा नहीं करेंगे फिलहाल हम लोग, केवल सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की चर्चा करेंगे। तो आप लोगों को भी रहता है ना कि सर PYQ करवाइए, PYQ करवाइए, तो हम लोग चैप्टर वाइज स्टार्ट करवा दिया है मैंने। तो आ जाइए, जुड़ जाइए। कल हमने जो देखा था वो हमने मिक्स लिया था, PYQ लिए थे, लेकिन थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चन हमने किए थे कल। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर वाइज PYQ। तो जल्दी से आ जाइए, जुड़ जाइए सेशन के साथ में। तो पहला ही पहला क्वेश्चन है, सोचकर बताएं कि पतंग के लिए सबसे हल्की और रंगीन चीज, सबसे पतला कागज, सबसे पतली कमानी विशेषणों का प्रयोग क्यों किया है? आप लोग बता सकते हैं कि पतंग कविता में, पहले तो आप लोग मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आना चाहिए कि पतंग कविता के लेखक कौन है। पतंग कविता के लेखक कौन है, मुझे आंसर चाहिए इसके लिए। तो क्यों किया इन विशेषणों का प्रयोग, देख लीजिए। कवि के अनुसार ये सभी विशेषताएं जो उन्होंने पतंग के लिए बताई हैं वे सभी विशेषताएं बालकों में होती हैं। इससे कवि पाठकों का ध्यान आकर्षित करना चाहता है। वह इसके माध्यम से पतंग की विशेषता तथा बाल सुलभ इच्छाओं और उमंगों का चित्रण करना चाहता है। बच्चे भी मुलायम और हल्के होते हैं, उनकी कल्पनाएं रंग बिरंगी होती हैं, वे अत्यंत कोमल व निश्चल मन के होते हैं। इसी तरह पतंगें भी रंग बिरंगी हल्की होती हैं, वे आकाश में बहुत ऊपर तक उड़ती हैं। बालक का मन भी उन उस पतंग के साथ उड़ना चाहता है। कहने का तात्पर्य क्या है, जो पतंग है, पतंग के जिन विशेषताओं का प्रयोग कवि ने किया है वो सभी विशेषताएं एक बालक में होती हैं। क्योंकि बालक जो होता है ना, कभी भी आप बालक के चेहरे पर किसी भी अंग पर यानी किसी भी कहीं पर भी एक स्पर्श करना अपने हाथ से आपको बहुत मुलायम लगेगा। बहुत हल्का होता है बच्चा, बहुत कम वजन होता है, आप उसे कहीं पर भी किसी प्रकार गोद में ले सकते हैं, कैसे भी उसे प्यार कर सकते हैं, उछाल करके किसी प्रकार, जिस प्रकार एक माँ करती है ना एक बच्चे से, तो उसी प्रकार आप भी प्रेम कर सकते हैं। जैसे पतंग उड़ती है, जो ऊपर उड़ती है ना, बच्चे बच्चे ये सोचते हैं कि ये पतंग नहीं उड़ रही है, मैं उड़ रहा हूं इस पूरे आसमान में। तो इसलिए उन्होंने इस विशेषणों का, इन शब्दों का प्रयोग किया है।
नंबर दो है, जन्म से ही वे अपने साथ लाते हैं कपास। कपास के बारे में सोचे कि कपास से बच्चों का क्या संबंध बन सकता है। यानी कपास में एक मुलायमता का गुण पाया जाता है। जिस प्रकार बच्चे मुलायम होते हैं उसी प्रकार कपास भी क्या होती है, मुलायम होती है। इन दोनों का संबंध, दोनों में बहुत ही गहरा संबंध है। जैसे कपास हल्की मुलायम और वह चोट सहने में सक्षम होती है, उसी तरह बच्चे भी कोमल व मुलायम होते हैं और चोट सहने की क्षमता रखते हैं। कपास की प्रकृति निर्मल और निश्चल होती है तो बच्चे भी निश्चल स्वभाव के होते हैं। यहाँ कवि के अनुसार कपास बच्चों की कोमल भावनाओं व उनकी मासूमियत का प्रतीक है। आपसे पूछा जाए पतंग कविता में कपास किसका प्रतीक है? किसका प्रतीक है? बालकों की मासूमियत का और उसकी कोमलता का प्रतीक है। ठीक है, नेक्स्ट है, पतंगों के साथ साथ वे भी उड़ रहे हैं। बच्चों का उड़ना, उड़ा, बच्चों का उड़ान से कैसा संबंध बनता है? यानी कि जब बच्चे पतंग उड़ाते हैं ना और आवाज चिल्लाते हैं, ये काटा वो काटा मेरा काटा उसका कट गया, इस प्रकार से आवाज करते हैं, तो उनको ऐसा लगता है कि ये पतंग नहीं, इस पूरे आसमान में मैं उड़ रहा हूं। तो उनका बहुत ही गहरा एक संबंध दिखाया गया है। कवि के अनुसार पतंग बच्चों की कोमल भावनाओं की प्रतीक है। जब पतंग उड़ती है तो बच्चों का मन भी उड़ता है, क्योंकि पतंग उड़ाते समय बच्चे बहुत ही खुश होते हैं। उस समय उन्हें कोई खतरनाक किनारे दिखाई नहीं देते हैं। वे भी पतंग के साथ साथ उड़ना चाहते हैं। वे भी आसमान की ऊंचाई ऊंचाइयों को छूना चाहते, चाहता है, चाहते हैं। इस समय वे रास्ते की कठिनाइयों की परवाह भी नहीं करते हैं। इस प्रकार लगता है कि पतंग के साथ साथ वे भी उड़ रहे हैं, क्योंकि जिस जितनी हल्की पतंगें होती हैं उतने ही बच्चे हल्के होते हैं। जितनी मुलायम पतंग लगती है, कपास लगती है, उतने मुलायम बच्चे भी होते हैं। बच्चों से जितना प्यार करोगे ना वो उतना ही ज़्यादा खुश होता है। और आप ही बच्चे यार, ट्वेल्थ क्लास के तो बच्चे हैं ही, हुँ? तो प्यार करना सीख जाओ, नहीं किया है तो कर लो। रस का अक्षय पात्र से कवि ने रचना कर्म की किन विशेषताओं की ओर इंगित किया है? तो अब आ जाता है हमारा छोटा मेरा खेत। लेखक का नाम तुम्हें बताना है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में आंसर चाहिए मुझे इसका। रस का अक्षय पात्र क्या है? ऐसा कटोरा जिसमें कभी अनाज समाप्त नहीं होता, जितना निकालोगे उतना वापस भर जाता है, उसे अक्षय पात्र कहा गया है। अक्षय का शाब्दिक अर्थ है नष्ट नहीं होने वाला, और पात्र का अर्थ होता है कटोरा, यानी ऐसा कटोरा जो कभी नष्ट नहीं होता है, जिसमें जो सामान रखा जाता है वो जितना निकालोगे आप उतना वापस भर जाता है। कविता की रसानुभूति भी इसी तरह की होती है। कहने का तात्पर्य है कि रसानुभूति का अक्षय पात्र कभी भी खाली नहीं होता। जिस प्रकार सूर्य भगवान ने द्रौपदी को दिया था, जिसमें कभी भोजन समाप्त नहीं हुआ था, उसी प्रकार रस पात्र को जितना बांटा जाता है वह उतना ही भरता जाता है। यह रस चिरकाल तक आनंद देता है।
जिसका साहित्य में बहुत बड़ा योगदान है। खेत का अनाज तो खत्म हो सकता है, लेकिन काव्य का रस कभी समाप्त नहीं होता। उसे पाठक या कवि जितना पढ़ता है उतना ही रस उत्पन्न होता है। कविता रूपी रस अनंत काल तक बहता है। कविता रूपी अक्षय पात्र हमेशा भरा रहता है। यहाँ कवि ने क्या कहने की कोशिश की है? कवि ने एक छोटे से कागज को एक खेत के रूप में प्रदर्शित किया। जिस प्रकार से एक किसान है पाँच सात किलो गेहूं डालकर खेत में चालीस पचास मन इकट्ठा कर लेता है, उसी प्रकार कवि ने अपने मन के बाहों की, मन के विचारों की एक आंधी चली, उस आंधी को शब्दों के रूप में उस कागज पर उन्होंने लिपिबद्ध कर दिया, लिख दिया। फिर कवि ने कहा है कि किसान तो है ना एक दिन उस रस को काट करके समाप्त कर लेता है, लेकिन मैंने जो कविता लिखी है, जिस कल्पनाओं का, जिस विचारों का मैंने प्रयोग किया है, उसमें से कभी भी रस समाप्त नहीं होगा। उसे आप जितना पढ़ते जाओगे, जितना पढ़ते जाओगे, जब जब पढ़ोगे, जब जब नया रस प्राप्त होगा, उसमें कभी भी रस समाप्त नहीं होता है। इसीलिए कवि ने कविता को उस अक्षय, उसे अक्षय पात्र का नाम दिया है, जो सूर्य देवता ने द्रौपदी को दिया था, जिसमें खाना कभी समाप्त नहीं हुआ था। जितना वो खाना उसमें से निकालती थी उतना ही खाना वापस से भर जाता था। तो ये बात कवि ने कहा है यहाँ पर कि कविता को जितना जब जब पाठक पढ़ेगा, जब तब उसे रसानुभूति होगी, उसे रसास्वादन होगा, उसके रस की अनुभूति होगी, उसे मनोरंजन प्राप्त होगा, उसे आनंद प्राप्त होगा, उसे मजा आ जाएगा आपकी भाषा में बोलूँ तो। तो इसीलिए छोटा मेरा खेत यहाँ पे अक्षय पात्र रूप प्रदर्शित किया है। छोटा मेरा खेत रचना के संदर्भ में अंदर और बीज क्या है? आंधी आई विचारों की, भावनाओं की, कल्पनाओं की। तो उसे जिस प्रकार एक किसान है खेतों में बीज डालता है, वो गल करके अंकुर के रूप में फिर वो फसल रूप में तैयार हो जाती है, उसी प्रकार से कवि के दिमाग में, कवि के मन में शब्दों की आंधी आई और उस उन शब्दों की आंधी को उसने एक कागज पर लिपिबद्ध कर दिया, उसे लिख दिया है। तो देख लीजिए, रचना के संदर्भ में अंदर का आशय भाव रूपी आंधी और तूफान से है, जो किसी के मन में अचानक किसी भी स्थिति को देखकर उत्पन्न होते हैं, चाहे वह प्रकृति वस्तु कोई व्यक्ति भी हो सकता है। जैसे गांव की चौपाल देखकर नागार्जुन को कविता लिखने का भाव उत्पन्न होता है, उसी प्रकार क्रौंच नामक पक्षी के करुण आवाज को सुनकर वाल्मीकि के मन में काव्य उत्पन्न हुआ। बीज का आशय है जब कवि को अपने विचार और अभिव्यक्ति से है, जब किसी विषय पर कवि को अपने विचारों को अभिव्यक्त करना होता है तो वह किसी पन्ने पर उसे लिपिबद्ध करने के व्याकुल हो उठता है। कहने का तात्पर्य क्या है? आप लोग हो, आप किसी वस्तु को देख करके आपने विचार किया, कल्पना किया, ऐसा नहीं होना चाहिए था, ऐसा हो गया है तभी तो ऐसा कुछ हुआ है। आप सोचते हो कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, तो यहां वही बात है। यानी क्रौंच नामक पक्षी था, उसकी करुण आवाज, उसकी दुख भरी आवाज को सुना किसने? वाल्मीकि ने, तो उसको काव्य लिखने का मन स्टार्ट हो गया। उसी प्रकार गांव की चौपाल को देखकर नागार्जुन को कविता लिखने का मन हो जाता है।
पक्षी की चहचहाती आवाज को सुनकर कवि को मैं, कविता लिखने का मन हो जाता है। बालकों के खेल को देखकर कवि को कविता लिखने का मन हो जाता है, उसके दिमाग में एक आंधी सी आ जाती है। वैसे ही आंधी यहाँ कवि के मन में आई है, वो भी शब्दों की आंधी, विचारों की आंधी, कल्पना की आंधी, भावों की आंधी, जिसे कवि ने एक छोटा मेरा खेत नामक कविता के नाम से एक छोटे से कागज के रूप में लिपिबद्ध करता है, लिख देता है। छोटे चौकाने खेत की कागज का पन्ना कहने में क्या अर्थ निहित हुआ है? यानी छोटा चौकाने खेत, जिस प्रकार एक छोटा सा खेत होता है कवि का, एक कागज का पन्ना वो एक खेत के समान मानता है। जिस प्रकार किसान जितनी मेहनत करता है उतनी ही मेहनत कवि शब्दों के रूप में करता है। छोटे चौकाने खेत को कागज का पन्ना कहने में यही अर्थ निहित है कि कवि ने कवि कर्म को खेत में बीज बोने की तरह माना है। जिस प्रकार एक किसान अपने खेत में बीज बोने से लेकर फसल काटता है, उसी प्रकार कवि अपने पन्ने पर विचार रूपी बीज बोता है और कविता रूपी फसल काटता है। इसके माध्यम से कवि यही बताना चाहता है कि कविता की रचना करना सरल कार्य नहीं है। जिस प्रकार एक किसान को खेत में बीज बोने से लेकर फसल काटने तक काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, उसी प्रकार कविता रचने के लिए अनेक प्रकार के कर्म करने पड़ते हैं। यानी कि ऐसा नहीं है कि एक किसान ही मेहनत करता है। जब एक कवि कोई कविता लिखता है ना, उसे बहुत मेहनत करनी पड़ती है। आप सोचो, एक मजदूर है, सुबह से प्राती अपने सर पे रख करके ईंटों को यानी किसी मकान को यानी प्राती ढो रहा है, सुबह से शाम तक उसने ईंटें ढोई है, यानी कि छत पे ले जा करके प्रात में डाल करके। एक व्यक्ति सुबह से शाम तक पढ़ रहा है, किसमें ज़्यादा मेहनत है? उस पढ़ाई में सबसे ज़्यादा मेहनत है। अब कोई मोटा इंसान हो और कहता है ना पतला नहीं होता है, उसे आप मन से ईमानदारी से दी वो बारह बारह घंटे रोजाना यदि छः महीने तक पढ़ लेना, तो उसका जो शरीर था ना, जो एक क्विंटल का, वो चालीस किलो पे आ जाएगा। हंड्रेड वन परसेंट कह रहा हूँ मैं। विश्वास नहीं हो ना, जिन्होंने एग्जाम्स की तैयारी की है, यूपीएससी, बीपीएससी, किसी की भी तैयारी की हो ना पढ़ाई यानी नौकरी के लिए, उससे पूछो कितनी मेहनत करनी पड़ती है पढ़ाई में। लेकिन जो मेहनत आप लोग करते हो ना, जो छः महीने, साल भर, दो साल, वो आपका भविष्य दिखाती है आप लोगों को। तो आपकी नींव बनती जा रही है। क्लास टेंथ में नींव बनी आपकी मजबूत, फिर आप ट्वेल्थ में बना लो न मजबूत। अब ट्वेल्थ के जैसे एग्जाम दे दो, सी यू टी पास हमारे पास आ जाइए, एग्जाम देते हो तो फिर हम प्रत्येक सब्जेक्ट में आपको हंड्रेड परसेंटाइल दिलाएंगे। आपका मन चाहिए आपको कॉलेज हम लोग दिलवाएंगे, आपका सपना हम लोग साकार कर देंगे। नेक्स्ट है, इस कविता के बहाने बताएं कि सब घर एक कर देने के माने क्या है। अब कविता के बहाने सब घर एक कर देने के माने मतलब क्या है? बच्चों का जो खेल होता है, बच्चों के खेल में किसी प्रकार की कोई मतलब वो नहीं होती है उसमें आ, मतलब कहते हैं ना, कहाँ किसी का सब दिमाग में नहीं आ रहा है, यानी कि कोई किसी पर पक्षपात नहीं होता है, यानी कि उनको नहीं पता होता इस घर में से मेरी लड़ाई और इसमें घर में नहीं जाऊंगा मैं, नहीं, वो खेलते खेलते किसी ना तो किसी घर में, इस घर से उस घर, उस घर से इस घर, इधर उधर घूमते ही रहते हैं और सभी मकान में जितने भी सदस्य हैं उन सभी को दिल को एक कर देते हैं, यानी सभी का लड़ाई झगड़ा समाप्त कर देते हैं। तो वही बात यहाँ है कविता के बारे में। कवि ने कहा है जब मेरी कविता कहीं पर भी बच्चे खेल सकते हैं, कूद सकते हैं, सभी का दिल एक कर देते हैं, उसी प्रकार मेरी भी कविता कहीं पर भी किसी भी जगह पढ़ी जा सकती है। पूरे परिवार में सभी सदस्य यदि झगड़ा कर रहे हैं तो उन सभी को एक कर देती है, प्रत्येक परिवार को वह जोड़ देती है। कविता के बहाने कविता में सब घर एक कर देने के माने का अर्थ है सीमा का बंधन समाप्त हो जाना, या दूसरे अर्थ में कह सकते हैं कि भेदभाव समाप्त हो जाना। जिस प्रकार बच्चों के खेल में किसी प्रकार की सीमा या भेदभाव नहीं हो, भेदभाव का नहीं होता है और न ही वे भेदभाव पर ध्यान देते हैं, उसी प्रकार कविता का संसार में कहीं पर भी सीमा का कोई बंधन नहीं होता, अर्थात रचनात्मक कार्यों में किसी भी प्रकार का कोई बंधन नहीं होता। कविता में सिर्फ शब्दों का खेल है। कवि बच्चों की तरह पूरे समाज अर्थात संसार को एक मानता है। वह अपने पराये का भेद भूलकर ही कविता की रचना करता है और कविता समाज संसार को एक करने का कार्य करती है। जिस प्रकार बच्चे खेल खेल में सभी परिवार सदस्यों को एक कर देते हैं, उसी प्रकार से कवि की कविता भी कर देती है सभी को एक। कविता और बच्चे को समानता रखने के क्या कारण हो सकते हैं? बातों से जिस प्रकार कवि है कविता लिखता है, जिस पर बच्चा खेलता रहता है, दोनों का एक समानता समानांतर बहुत ही अच्छा गहरा संबंध होता है। कवि ने बच्चे और कविता को समानांतर रखा है क्योंकि बच्चों में रचनात्मक ऊर्जा होती है। उनके खेलने उनके खेलने की कोई निश्चित सीमा नहीं होती है, वे जब चाहें तब खेलते रहते हैं और उनके सपने भी असीम होते हैं। ठीक उसी तरह कविता भी रचनात्मक तत्वों से युक्त होती है, उसका क्षेत्र भी विस्तृत होता है, व्यापक होता है, उसकी कल्पना शक्ति आनंददायक और अद्भुत होती है। यानी कि जिस प्रकार से एक कविता होती है, जिस प्रकार बच्चे का खेल होता है, उसी प्रकार कविता भी हमें खेल खेलती है हमारे साथ में। जब तक हम शब्दों का अर्थ अच्छे से नहीं समझ पाएंगे, लेकिन कविता कोई भी कवि लिखता है ना तो वह सरल शब्दों में लिखता है। वो जब को उसे पढ़ते हैं ना, कोई पाठक जब उसे पढ़ता है तो एक अनपढ़ व्यक्ति को उसको बोल जब वो सुन लेता है तो वह भी उसे समझ जाता है। तो यही बात होती है जिस प्रकार से बच्चों में जब मन जचे जब खेल लेते हैं, क्योंकि उसमें रचनात्मक ऊर्जा काफ़ी होती है, बुढ़ापे में नहीं होती इतनी जितनी बच्चों में होती है। वही बात यहाँ कविता के बारे में बताया गया, उसमें रचनात्मक ऊर्जा होती है। कविता के संदर्भ में बिना मुरझाए महकने के माने क्या होते हैं? कवि ने कहा है कि एक फूल को देखकर, यानी फूलों को देखकर कवि को मन में एक कविता लिखने का बहाना मिल जाता है। लेकिन एक फूल होता है वह कम समय के लिए खिलता है और कुछ समय तक ही वह खुशबू बिखेर पाता है, उसके बाद वह समाप्त हो जाता है। लेकिन कवि कहता है कि मेरी कविता कभी मुरझाती नहीं है, यह हमेशा चीरकाल तक, जब तक वह इस संसार में इंसान रहेगा तब तक वह महकती रहेगी, लोगों को महक महकाती ही रहेगी। तो यही बात यहाँ है, क्योंकि कवि कविता कभी भी कविता मुरझाती नहीं है। कवि का मानना है कि कविता कभी मुरझाती नहीं है और न ही कभी उसकी महक कम महक कम होती है। वह अमर होती है और युग युगांतर तक मानव समाज को प्रभावित करती रहती है। अपनी जीवंतता की वजह से उसकी महक बरकरार रहती है। कविता के माध्यम से जीवन मूल्य पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं, अर्थात वह मानव को हमेशा जीवन जीने के मायने सिखाती रहती है। बात तो सही है, जब जब आप किसी कविता को पढ़ोगे ना, जब जब आपको नई सीख मिलती रहेगी, नई नई चीज़ें मिलती रहेंगी, क्योंकि जब जब आप कविता को पढ़ोगे ना तो आपको नए नए शब्दों के अर्थों के बारे में तुम्हें पता चलेगा। आज पढ़िए, फिर एक साल बाद पढ़ोगे तो कुछ शब्दों में परिवर्तन होगा, कुछ अर्थों में परिवर्तन आप लोग करोगे स्वयं के रूप में। तो वही बात है, आपने कक्षा दस में जो गलतियां की कक्षा बारह में नहीं करोगे। अब आपको जितना पढ़ते हो, जितना याद होता है उतना आप लोग कक्षा दस में नहीं कर सकते थे, क्योंकि अब आपकी मेमोरी बढ़ गई है, धीरे धीरे बढ़ रही है, धीरे धीरे आपको ज्ञान होता जा रहा है, धीरे धीरे आपको सीख मिलती हुई जा रही है कि हम जितना पढ़ेंगे, जितनी मेहनत करेंगे, उतना ही फल मीठा होगा हमारे पास। तो वही बात यहाँ बताया है कवि ने। तो प्यारे बच्चों, यहाँ जो कोड दिखाई दे रहा है वाई थ्री टू थ्री, ये लोग आप लोग आप स्पोकन इंग्लिश का पावरफुल बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग कोड यूज करें वाई थ्री टू थ्री। जैसे आप लोग यो कोड यूज करोगे वाई थ्री टू थ्री तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा। अब आप लोगों को प्रत्येक पीडीएफ चाहिए किसी भी प्रकार की, चाहे PYQ हो, चाहे आपको क्वेश्चन आंसर हो, सब्जेक्टिव हो, एमसीक्यू हो, प्रत्येक पीडीएफ चाहिए तो अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन ऐप डाउनलोड कीजिए, वहाँ से आपको प्राप्त हो जाएगी। तो कैसी लगी आपको क्लास? अच्छी लगी हो तो लाइक वगैरह आप लोग देख लीजिएगा, लेकिन कमेंट करके वैसे बताना है कि आपको प्रत्येक क्वेश्चन याद हुए या नहीं हुए हैं। नहीं हुए हैं तो एक बार पीडीएफ जैसे प्राप्त हो जाए आप लोगों को अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन ऐप से, तो घर पर बैठकर प्रैक्टिस कीजिएगा, हंड्रेड वन परसेंट कह रहा हूँ आपको समझ में आ जाएगा। तो प्यारे बच्चों, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।